जहाँ tarun bhandari bjp में शामिल हो जाएँगे। tarun bhandari bjp में शामिल हो जाएँगे, ये बड़ी खबर आपको हम बता दें। सीएम मनोहर लाल के नेतृत्व में शामिल हुए हैं tarun bhandari. बड़ी खबर आपको हम बता दें, शामिल हो चुके हैं tarun bhandari bjp में। अशोक तंवर के बेहद करीबी हैं tarun bhandari और bjp में वो शामिल हो चुके हैं। सीएम मनोहर लाल के नेतृत्व में उन्होंने bjp को ज्वाइन कर लिया है। ये बड़ी और अहम खबर आपको हम बता दें, ठीक चुनाव से पहले दल बदल हरियाणा के इन विधानसभा चुनावों में शायद सबसे ज्यादा देखा गया होगा इन विधानसभा चुनावों में। और आपको अब बता दें कि जो tarun bhandari हैं वो bjp में शामिल हो चुके हैं। सीएम मनोहर लाल इस दौरान मौजूद रहे। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, तस्वीरें भी सामने आ गई हैं। bjp tarun bhandari ने ज्वाइन कर ली है। सीएम मनोहर लाल इस वक्त उनके साथ मौजूद रहे जब उन्होंने bjp को ज्वाइन किया। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि अशोक तंवर के बेहद करीबी माने जाते हैं tarun bhandari, लेकिन उन्होंने अब bjp को ज्वाइन कर लिया है। तो सीएम मनोहर लाल के नेतृत्व में शामिल हुए हैं tarun bhandari. और साथ ही आपको ये भी बता दें कि अभी जो congress में माहौल देखा गया है, काफी उथल-पुथल भरा माहौल है, जहां अशोक तंवर, जिनका ये आरोप था कि congress में जिन्होंने पांच साल तक काम किया, टिकट बंटवारे में उनको लेकर अनदेखी हुई है और सोनिया गांधी के आवास के बाहर उन्होंने प्रदर्शन भी किया था, नारेबाजी भी की थी और इसके बाद congress से अपने इस्तीफे का जो दौर है वो भी शुरू हो गया। कई नेताओं ने congress से इस्तीफा दिया और अब आपको बता दें जो tarun bhandari है उन्होंने bjp को ज्वाइन कर लिया है। खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता पूजा वर्मा हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। पूजा वर्मा, अशोक तंवर ने congress का साथ क्या छोड़ा, उनके करीबी अब उनका साथ छोड़ने लगे।
बिल्कुल दीपिका, देखिए हरियाणा विधानसभा चुनावों में मतदान के लिए अब कुछ ही दिन रह गए हैं। दल बदलने का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा है। हर एक राजनीतिक दल में बड़े-बड़े दिग्गज अलग-अलग पार्टियों से जो है शामिल हो रहे हैं। बात करें congress की तो congress में जो लोगों को विकल्प नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि जिस तरह से फूट सामने आ रही है congress में, ऐसे में जो congress का जिन्होंने काफ़ी समय तक साथ दिया, काफ़ी समय तक congress में रहे, उन्हें नजर नहीं आ रहा है कि आखिर में उनका भविष्य क्या रहने वाला है, क्योंकि जो शीर्ष नेतृत्व है वही इतना स्ट्रांग नहीं है कि अपने नेताओं को बचाया जा सके। इसके अलावा अगर बात करें तो आज congress को काफ़ी ज़्यादा बड़ा एक झटका कह सकते हैं, या कह सकते हैं कि जिस तरह पहले अशोक तंवर ने इस्तीफा दिया, लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें congress को उम्मीद तो थी कि भले ही अशोक तंवर ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो हो सकता है शायद चुनावों के बाद वो दोबारा से congress में ज्वाइन कर जाएं, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से उन्होंने congress के लिए संघर्ष किया। सीधे तौर पर अगर बात करें तो अशोक तंवर ने ये भी कहा है कि उन्होंने पार्टी के लिए बहुत बार मार भी खाई है, पार्टी के लिए संघर्ष काफ़ी ज़्यादा किया है। लेकिन इन चर्चाओं पर विराम लगता तब नजर आता है जब इस तरह की जो है चीज़ें सामने आती है और दल बदलने में उन लोगों का नाम शामिल होता है जो अशोक तंवर के बेहद करीबी रहे हो।
बिल्कुल।
आप देखिए लंबे समय तक tarun bhandari अशोक तंवर के करीबी रहे।
हम्म।
पिछले दिनों जो प्रेस कॉन्फ्रेंस चंडीगढ़ में हुई वहां पर भी उनके साथ मौजूद थे।
जी।
उस वक्त जो उनकी कथनी और जो कह थी वो यही थी कि बहुत ही गलत हुआ है और bjp.
बिल्कुल बिल्कुल पूजा, और कहीं ना कहीं congress पर भी ये बहुत गहरा असर डालने वाला है। विधानसभा चुनाव बिल्कुल नजदीक है, 21 तारीख को मतदान होंगे और उससे पहले ये जो तमाम चीजें निकलकर सामने आ रही है, जाहिर तौर पर congress के लिए घाटे का सौदा ही रहने वाली है। शुक्रिया पूजा इस तमाम जानकारी के लिए। तो अशोक तंवर के बेहद करीबी माने जाते हैं तरुण भंडारी, लेकिन आज उन्होंने bjp को ज्वाइन कर लिया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, सीएम मनोहर लाल उनके साथ मौजूद हैं। सीएम मनोहर लाल के नेतृत्व में उन्होंने bjp को ज्वाइन किया। तो लगातार congress से नेताओं के इस्तीफे देने का दौर जारी है और अन्य पार्टी ज्वाइन करने का सिलसिला भी जारी है। एक तरफ कोई congress का हाथ छोड़ रहा है तो कोई bjp का साथ ले रहा है। तरुण भंडारी काफी बड़े नेता रहे हैं और अशोक तंवर के करीबी भी माने जाते हैं। अब उन्होंने आपको बता दें कि bjp को ज्वाइन कर लिया है। सीएम मनोहर लाल इस दौरान यहां पर मौजूद रहे और उन्होंने bjp को ज्वाइन कर लिया। तस्वीरें भी अब देखिए आप निकलकर सामने आई हैं। साथ ही आपको यह भी बता दें कि जिस हिसाब से दल बदल लगातार हरियाणा विधानसभा चुनावों में, खासकर इन चुनावों में देखा जा रहा है, देखना यह होगा कि आखिर तक क्या समीकरण बनते नजर आते हैं और जनता किसके आधार पर हरियाणा का गढ़ किसी पार्टी के हाथ में देती है।